अब बात करेंगे खबरों वाले शेयर्स की हमारे साथ शरत जुड़ चुके हैं पूरा अपडेट लेकर शरत गूड मॉनिंग बताई गूड मॉनिंग पूजा सबसे पहले आएफल फाइनांस पे इंपॉर्टन खबर आई है और हम कह सकते कि हमारे खबर पे मुहर भी आई है जून 7 को हमने ब्रेक भी किया था कि इनके जो आर्बिय रिस्रिक्शन से गोल लोन पे निकल सकते हैं अफकॉस अब जो है यह यह न्य यह पॉजिटिव न्यूस लो आ सकती है देखा जाए तो मार्च के महीने में जो है यह कर्ब्स पुटिन किया गए थे क्योंकि कुछ प्रोविजिन्स जो होते हैं लेंडिंग को लेके और बिजनस को लेके वहां पे थोड़ी सी वाइलेशन होई थी जाइडस लूपिन के ले भी नेगेटिव न्यूस लो है एक सेट बैक आया है जी माय बेट्रिक के लिटिगेशन को लेकिए अब इस दवाई का नाम है यह थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है लेकिन अगर सिंप्लिफाइग करें तो यहां पे जो है थोड़ी सी आप कह सकते यूएस में जो है स्टॉक रहेगा यहां पे उन्होंने अपनी 30,000,000,000,000,000,000 की क्यापक्स कंप्लीट कर दी है कारवन मट्रीरियल और यह कमिशन भी हो चुकी है प्लांट हुटकों की बात करें तो लोन असिस्टेंस होता है वह 25 परसें से बढ़ा सकते एक लाग करोड़ कर सकते नए IDFC First Bank के लिए जो है positive news flow है RBI grant जो है approval कर दिया है वी वेदिनातन का appointment में as an MD or CEO IDFC First Bank के लिए और यह जो tenure का expansion है यह लगभग December 2027 तक का है NTPC में भी board ने approval दिया investments की लगभग 20,000 करोड उपे का दो thermal projects के लिए और आखिर में access bank के लिए भी sentimentally negative news flow है सेवी ने बार किया है access capital को merchant banking करने के लिए debt segment में और उसके जगा company ने clarification भी दिया अब यह आप उन्होंने कहा कि overall जो है business पे impact नहीं पड़ेगा और जो total contribution आता है इस segment से वो एक परसेंट के नीचे है तो overall financial impact नहीं पड़ेगा access bank को ठीक है बहुआ बहुआ दा शुक्रिया शरद आपका ये पूर अपड़ेट देने के लिए तो access bank को लेकर negative खबर जरूर है लेकिन bank का कहना है कि यह जादा कुछ impact नहीं आगा क्योंकि एक परसेंट से कम का contribution है AIFL finance के लिए काफी positive खबर, Zydus looping के लिए negative खबर और इसके अलावा hood को Phoenix Mills IDFC First Bank NTPC जैसे stocks आज फोकस में रहेंगे इस पर नज़र रखिए आब अरका रुक करते हैं, फोकस में रह सकते हैं आज sugar stocks भी क्योंकि ethanol की कीमतों में 2-5 रुपे प्रती लीटर का इज़ाफा हो सकता है यह exclusive खबर लेकर प्रकाश प्रियदर्शी हमारे साथ जोड़ जुके हैं, प्रकाश बताइए देखिए ethanol प्रोड्यूस करने वाले companies और जो distilleries हैं उनके लिए रहत की खबर है, सकरात्मक खबर है सुत्रों के हवाले से जो जनकारी हमें मिल रही है, उसके हिसाब से सरकार जल्दी ethanol की जो कीमते हैं उसमें बढ़ोतीरी कर सकती है सुत्र हमें बता रहे हैं कि petroleum मंत्राले ने प्रस्ताव पर काम करने की शुरुआत कर दी है, जो next ethanol supplier है, उसके लिए ethanol की जो कीमते हैं उसकी समिक्षा की जा रही है और एक प्रस्ताव तयार किया जा रहा है इस वक्त inter-ministerial consultation की प्रक्रिया चल रही है, साथी साथ जो दुसरे तमाम stakeholders है, जिसमें wall marketing companies हैं, उनसे भी उनकी सला ली जा रही है और उसके बाद जो final cabinet note है वो तयार किया जाएगा और cabinet की मंजूरी मिलने के बाद इसको लागू किया जाएगा सुतर हमें इस बात की भी जनकारी दे रहे हैं कि जो food ministry ने अपने inputs दिये हैं, उसके हिसाब से इस बात की सिफारिश की गई है कि ethanol की कीमतों में करीब 2-5 उर्पे प्रति लिटर की बढ़ूतरी कर दी जाए next ethanol supplier के लिए तो जाही तोर पे जो ethanol companies हैं, जो distilleries हैं, उनके लिए ये काफी सकरात्मक खबर है इसके लावे एक और important update है, ethanol blending से समदित जिसमें, जो ethanol blending target है, वो 20% का है 2025 तक लेकिन इस वक्त अगर आप current status देखें, तो ये बढ़कर 13.6% हो गया है August 2024 तक सरकार इस बात को लेकर confident है कि वो 2025 तक 20% के target को हासिल कर लेगी, तो ये काफी सकरात्मक खबर है हलाकि जो शुगर के जूस से सम्मंदित जो ethanol production पर रोक लगी हुई थी, उस notification को सरकार ने हटा लिया है इसका मतलब वो रोक खत्म हो गई है, इस बात की उमीद है कि जब ethanol की supply में बढ़ोतरी होगी तो जो blending का जो process है उसमें भी तेजी आएगी और अगर कीमतों में भी बढ़ोतरी हो जाती है तो जाहिर तोर पर जो शुगर के इन companies हैं जो थिनॉल प्रोडूस करने वाली companies हैं या फिर जो distilleries हैं वो production में तेजी लाएंगी और supply में भी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी बिल्कुल तो यह कुछ शुगर कंपनियों से related ख़वरे यहां पर निकल कर आ रहे हैं तो इन समान स्टॉक्स पर नज़र रखे आज शुगर कंपनियां वापस से focus में रह सकती है एक positive ख़वर यहां पर कंपनियों के लिए